अमंगल हारी,
ये कहानी है मेरे प्रभु श्री राम की।
द्रवहु सुदशरथ।
हेलो एवरीवन, जय siyaram जी। कैसे हैं आप सब लोग? तो उम्मीद करते हो कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। मैं भी ठीक हूँ। और आज ना मैं बहुत बड़े शौक में हूँ, क्योंकि सुबह से लेके मैं movie देख रही थी आज ये बहुत दिनों से, और कल मैं सोलन गई थी ना, तो मैं सोची थी कि मैंने थिएटर में ये movie देखनी थी, लेकिन हमने बारह बजे वाला शो जो है ना वो मिस कर दिया। नैना के स्कूल में मीटिंग थी, थोड़ा सा काम और भी था, लेकिन भाई बहुत अच्छा किया जो थिएटर में अपने पैसे बर्बाद हमने नहीं किए। सच में बहुत दिनों से मैं सर्च कर रही हूँ यूट्यूब पे, फेसबुक पे, adipurush full movie, adipurush, क्योंकि इसके बारे में ना बहुत सारी कंट्रोवर्सी चल रही थी काफ़ी टाइम से। तो प्रोड्यूसर जो भी डायरेक्टर है जिन्होंने भी लिखा है भाई इस फिल्म को, तो ये Ramayan तो ये कतई नहीं है, बिल्कुल नहीं है। Ramayan का तो इसमें र भी नहीं है। जब मैं बोलूँ ना कि Ramayan, तो Ramayan को जब हम देखते हैं ना तो कभी भी हमारी आंखें ऐसी नहीं होती कि नींद आ रही है, या फिर पूरी फिल्म मैंने देखी, पूरी फिल्म में मैं मुझे लग रहा था कि अब सो जाऊं कि अब सो जाऊं, मतलब इतनी बेकार, इतनी वाहियात, इतनी घटिया जो है ना, मतलब मैंने नहीं देखी अभी तक फिल्म सच में। क्योंकि पूरी फिल्म में बस पांच छह करेक्टर के अलावा बाकी सारे तो कार्टून है। चलो उसका भी छोड़ो, कार्टून भी है उसका कुछ नहीं। अब हम इतना पैसा देख के भाई फिल्म देखने आएंगे तो हम कार्टून देखने थोड़े ही आएंगे। कार्टून देखने के लिए तो कार्टून वाली movie हम देखेंगे ना। और फिर दूसरी बात यह है कि उसमें Ramayan की कहानी कुछ इस तरह से जो कि हमने कभी सुनी ही नहीं है सच्ची में। इस तरह से जो शुरुआत होती है Ramayan, तो शुरुआत के आधे घंटे तो भाई ऐसे ऐसे सिर घूम गया मेरा, ऐसे ऐसे। जो राक्षस है वो भूत है प्रेत है, पता नहीं लग रहा कि वो क्या है। और भगवान राम जी जो है वो धनुष उठा रहे हैं, उनको मार रहे हैं, मेरा मतलब जो प्रभास है वो मार रहे हैं, और वो सारे राक्षस घूम रहे हैं, गोल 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 चक्कर काट रहे, घूम रहे। उनको देख के तो अपना सिर चकरा गया सच में। तो ये movie ना सच में मैं बोलूँ कि बेकार से भी बेकार। अगर आपने इसमें वी एफ एक्स भी यूज़ किए थे ना तो आप बाहुबली देख सकते हैं। मतलब बाहुबली का ना, बाहुबली वन जब आई थी उस दिन हम ऐसे ही चले गए थे फिल्म देखने, मैं और मेरे पतिदेव। तो फर्स्ट डे फर्स्ट शो हमने उसका देखा, और उस टाइम पता क्या है, उस टाइम दूसरी मूवियाँ जो है उनका ट्रेंड चला हुआ था। और जब बाहुबली आई ना तो बाहुबली ने सबके मतलब होश उड़ा दिए। और मैं भी सोची थी मैं कि ये तो कोई राजा महाराजाओं के टाइम की फिल्म लग रही है, ऐसी होगी शायद बेकार, सोचा था ये हमने। लेकिन जब हमने वो movie देखी तो उसके बाद तो मैं प्रभास की फ़ैन हो गई। और सच में जो एस एस राजामौली ने वहाँ पे बनाई है वो movie, उसमें और इसमें तो भाई दिन और रात का फ़र्क है सच में।
मैं देख के हैरान हो गई कि भाई ये Ramayan है। राम जी जो हैं वो हमेशा कितने सौम्य और कितने करुणामयी और मतलब अपने भक्तों से, वो अपने दुश्मनों से भी हंस के बात करते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि पूरी फिल्म में इसमें जो राम जी बनाए गए हैं वो कभी हंसते भी होंगे, एक बार भी नहीं देखा। और एक शॉट में तो ना आम, हाँ, जहाँ पे समुद्र देवता से वो बात की जा रही है कि हमें रास्ता दीजिए समुद्र को सुखाने की, तो भाई वहाँ पे उन्होंने ध्यान ही नहीं दिया है। मुझे लगा कि शायद मुझे फ़ोन में दिखा कि वो सच में वहाँ पे उन्होंने शूज़ पहने हुए हैं, जो आजकल होते हैं ना वो शूज़ प्रभास ने। तो मैं सोच रही हूँ कि इनको खड़ाऊ पहनाती या फिर जैसे वनवासी के जो होते हैं ना वो पहनाते, लेकिन वो किसी ने वहाँ पे ध्यान नहीं दिया होगा शायद। तो भाई उस टाइम में तो ऐसे शूज़ होते नहीं थे सच में, जिसको मैं बोल सकती हूँ ना कि घटिया वाहियात, उससे भी घटिया। जितना हम सोच रहे हैं कि मतलब Ramayan के नाम पे इन्होंने क्या सोचा होगा ना। मैं आज आपके साथ इसलिए बता रही हूँ क्योंकि बच्चों को ना अब होता ही है कि हम Ramayan है तो बच्चों को भी दिखाते हैं। सुबह से मैं सर्च कर रही थी और जब मुझे मिल गई ना तो बच्चे भी बैठ गए मेरे साथ देखने के लिए, तो धैर्य तो आधे घंटे के अंदर ही उठ के चला गया, मम्मा ये क्या बकवास है, ये कोई Ramayan है? उसको भी पता हो जो वो हम देखते रहते हैं ना अभी भी यूट्यूब पे या फिर फेसबुक पे सर्च, जैसे कुछ भी सर्च करते हैं ना तो भाई कई बार खुद ही आ जाती है, जो रामानंद सागर की Ramayan है वो आ जाती है ना, उसकी क्लिप जो होती है कोई दस मिनट की, कोई पाँच मिनट की, तो मतलब रोक ही नहीं पाते हम खुद को कि उसको देखना ही देखना है। हमने सौ बारी वो देख ली होगी अब तक, लेकिन जब भी वो सामने आ जाती है ना तो उसको मतलब हम बोलते हैं ना कि विवश हो जाते हैं देखने के लिए। मतलब इतना उसका जो है मतलब इफेक्ट पड़ा है सबके ऊपर। और जिसको बोलते हैं ना कि अरुण गोविलकर जी जो हैं, जिन्होंने राम का किरदार निभाया है, मतलब उनके रूप में लगता है कि सच में भगवान राम जो है ना वो इस तरह के होंगे। और मैं मतलब बिल्कुल बोल नहीं सकती, मैं स्पीचलेस हूँ कि क्या सोच के उन्होंने वहाँ पे राम जो है उनको उस तरह से बनाया। देखिए एक्टर की इसमें कोई गलती नहीं है, मैं बोलूँ कि जो डायरेक्टर हैं और जिन्होंने डायलॉग्स लिखे हैं ना उनकी गलती है, क्योंकि एक्टर तो वही करेगा जो डायरेक्टर उन्हें करने के लिए कहेगा, ठीक है। और माता सीता जो है ऐसे, चलो माता सीता के रूप में कृति सनन जो है उनकी ठीक लगी, एक्टिंग अच्छी है, लेकिन मतलब मैं बोलूँ ना कि ये Ramayan नहीं है भाई। Ramayan को देख के हमारा ऐसा होता है कि हम हाथ जोड़ देते हैं कि बस मुझे एक चीज़ उसमें अच्छी लगी जो उसमें वो गाना बजता है, राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम। बाकी कोई भी चीज़ भाई, सोने की लंका को उन लोगों ने कोयले की लंका बना दिया।
मैं सोचूं कि सोने की लंका सिर्फ सोने के नाम पे उसमें जब वो दिखाया गया ना कि स्वर्ण झील जो है, स्वर्ण सरोवर, स्वर्ण झील सॉरी जो भी था वो आ, क्या वर्डिंग उन्होंने यूज़ की कि उसमें मेघनाथ नहाता है और वो उसकी जो शक्तियाँ होती है उसके बाद उसकी शक्तियाँ बहुत बढ़ जाती है, उसको कोई उसके बाद पराजित नहीं कर सकता, कुछ इस तरह का उसमें मतलब वो सोने का दिखा, बाकी उसके अलावा तो कुछ भी सोने का नहीं था भाई। अरे रावण जो है ना वो राजा था, महाराजा था, और सबसे बड़ी बात है वो इतना ज्ञानी था, पंडित था। देखिए इतना मतलब उस समय भी और आज तक भी रावण के जितना ज्ञानी कोई भी पैदा नहीं हुआ, इस तरह से कहा जाता है हमारे पुराणों में। और वह क्या बताऊं मैं, रावण तो सच में उस टाइम भी इतने स्टाइलिश जो है ना वो होते होंगे, आ, क्या बोलते हैं उनको, बार्बर कटिंग बहुत बढ़िया एंड इधर उधर से बहुत बढ़िया दाढ़ी ऐसी रखी हुई है। तो मतलब चलो क्या बोले अब, क्या बनाया, क्या सोच के, मैं बताती हूँ उन्होंने क्या सोच के बनाया। उन्होंने सोचा कि Ramayan एक ऐसा टॉपिक है जिसके ऊपर बच्चा, बूढ़ा, नौजवान, हर एक वर्ग का इंसान जो है वो उसको देखेगा। बच्चे इसलिए देखेंगे क्योंकि पेरेंट्स उनको दिखाएंगे कि बच्चे Ramayan देखेंगे तो उससे कुछ अच्छा सीखेंगे, है ना। और बुजुर्ग जो है वो तो मतलब होते ही भगवान का नाम, तो वो तो ज़रूर देखेंगे। तो और जो जवान है वो भी देखेंगे क्योंकि बच्चों को दिखाने के लिए कि बच्चे वही करेंगे ना जो बड़े करेंगे, तो उस करके तो मुझे लगता है कि प्रोड्यूसर ने सोचा होगा कि भाई इसके ऊपर तो बम्पर कमाई होगी, जो Ramayan बना देते हैं हम। आदि पुरुष इसको नाम दे दिया गया। आदि पुरुष भगवान विष्णु जी का नाम है, तो उनको कहा जाता है आदि पुरुष। लेकिन मुझे उसमें कुछ भी विष्णु का तो वी भी नहीं लगा भाई पता उसमें कि वो मतलब समझ ही नहीं आया, मतलब कॉन्सेप्ट क्लियर ही नहीं हो रहा है कि आधी आधी चीज़ें। मैं जानती हूँ कि Ramayan जैसा टॉपिक जो है ना, मतलब इसको सीरियल्स में दिखाना एक अलग चीज़ है और पूरी मूवी में दिखाना एक अलग चीज़ है, लेकिन भाई कम से कम जो फैक्ट है, जो शाश्वत है, जो जिस तरह का है वो उस तरह का तो दिखाओ। अगर आपने, मैं बोलूँ कि स्टार्टिंग में मैं बोली हूँ ना कि पाँच मिनट तक वो इस तरह से घूमता घूमता चक्कर आ गया सच में। अगर उसकी जगह पे वहाँ पे कुछ अच्छा कंटेंट डालते, कुछ अच्छे डायलॉग्स डालते, कुछ राक्षस दिखाते ढंग से कि हाँ जी कोई राक्षस आया हुआ है, उसका भगवान राम के साथ सामना हो रहा है, तो शायद अच्छा लगता। लेकिन मैं अपनी ही वो बता रही हूँ, तो मुझे लगा कि मुझे बोलना चाहिए इस टॉपिक में। बहुत दिनों से देख रही हूँ, सबकी वीडियो आ रही है, और ये मत सोचिएगा कि मैं इसलिए बोलूँ क्योंकि आजकल ये ट्रेंडिंग टॉपिक है। मुझे लगा कि मुझे बताना चाहिए, इसके ऊपर अपना ओपिनियन देना चाहिए। तो भाई Ramayan तो कतई नहीं है वो, हमारे बच्चे तो मैं नहीं दिखाऊंगी उनको, क्योंकि कपड़ा तेरे बाप का है ना, तेल तेरे बाप का, आग भी तेरे बाप की और जलेगी भी तेरे बाप की। ब, ब, आप बोलो कि हनुमान जी इस तरह से बोल रहे हैं, बोलो ये क्या कैसे डायलॉग लिखे हैं ना। सोच सकते हैं आपकी इस तरह से डायलॉग जो है, मुझे हंसी आ रही है, मुझे दुख भी हो रहा है ना, लेकिन दुख में मैं क्या बोलूँ कि मुझे हंसी आ रही है, गुस्से के उस पर हंसी आ रही है कि कैसे लिख सकते हैं ऐसा ये लोग, है ना। जो Ramayan है हमारा इतना मतलब पवित्र जिसको बोलते हैं, हमारा धार्मिक ग्रंथ है, भगवान राम के चरित्र को इस तरह से दिखाया जा रहा है। और भगवान राम तो गुस्सा बहुत कम करते थे, लेकिन उसमें तो मतलब मैं बोलूँ कि कभी भी राम के चरित्र में प्रभास है, उनको हंसते हुए मैंने तो देखा ही नहीं, मैंने नहीं देखा उनको हंसते हुए कोई भी। उनका मतलब जो प्रसंग है वो अच्छे से नहीं, शबरी वाला भी मतलब ढंग से नहीं दिखाया गया <laughs> जैसा कि था वो। तो मतलब ओवरऑल जो फिल्म है ना, इसमें पैसा बर्बाद करने से अच्छा है कि आप देखने ना ही जाएं भाई, क्योंकि इस मूवी में मुझे नहीं लगा कुछ भी देखने लायक। एटलीस्ट कुछ तो रियल होता, सारा कुछ वी एफ एक्स से क्रिएट किया गया है। और वो भी मतलब अब आप बोले कि बाहुबली वन बाहुबली टू में इस तरह से वी एफ एक्स यूज़ किए कि लग रहा है कि भाई सच में ही इस तरह से जंगल में शूट हुआ है ये, सच में ही ये पहाड़ है, सच का ही ये झरना है। तो हर कोई एस एस राजामौली नहीं हो सकता, सच्ची बात तो ये है ना, हर एक के अंदर नहीं है भाई उतना टैलेंट कि मतलब वहाँ पे जो चीज़ें हमने देखी थी ना, वो ऐसा लग रहा था कि ये सच में है, रियल में है। जब शुरू में हमने देखा था ना, पता नहीं था, तो मैं ये सोच रही थी कि कहाँ इतना सुंदर झरना है, ये कहाँ होगा, इतनी सुंदर जगह ये है ना, सोच रहे थे। लेकिन जब बाद में भी पता चला कि ये कोई वो नहीं है, रियल नहीं है, ये तो सिर्फ V X V F X से क्रिएट किया हुआ होता है। मतलब उसमें फ़र्क बताना बहुत मुश्किल है। और इसमें तो कोई बच्चा भी बता देगा कि ये तो एनिमेशन एनिमेशन भी, और धैर्य बोला था कि मम्मा इससे अच्छी तो एनीमे वाले आते हैं ना जो वो कार्टून, वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो कुछ ऐसा रिएक्शन था बच्चों का। तो चलिए आप लोग भी देखिएगा, मेरे हिसाब से तो भाई बिल्कुल बेकार बकवास, उन्हें नहीं कहना चाहिए था कि ये राम राम के जी के आ, उससे प्रेरित है, Ramayan से प्रेरित है। सिंपल एक मूवी बना देते बस, एक्शन मूवी इस तरह की, एक्शन भी नहीं बोल सकते उसको, एक्शन में भी एटलीस्ट जो होते हैं रियल तो होते हैं, वो तो सारा कुछ कार्टून <laughs> वहाँ पे चल रहा है। तो चलिए अब मैं आपके साथ ये review शेयर कर रही हूँ, आप बताइएगा आप सहमत है इस बात से कि नहीं, और किस किस ने अभी तक आदिपुरुष देखी है तो ये भी बताइएगा ज़रूर। आज ये हमारे सोलन का मेला और मैं मुझे अभी बच्चों को सुलाना है, तो मैंने सोचा था कि आज माता का झांकी निकलेगी अभी ढाई बजे से, अभी बज रहे हैं दिन के डेढ़ बज चुका है और हमने खाना भी खा लिया। तो मैं पहले बच्चों को सुलाऊंगी, तब देखती हूँ शाम के टाइम अगर थोड़ी सी देर मुझे टाइम मिलेगा तो मैं जाऊँगी। अभी गए हुए हैं मम्मी, तो मम्मी हमारे हमेशा जाते हैं और कभी स्किप नहीं करते। मैं बोल भी रही थी उनको कि मुझे भी जाना था, लेकिन मम्मी नहीं रुकते भाई, वो तो जाते ही जाते हैं। तो चलिए अभी के व्लॉग का एंड यहीं पे कर रही हूँ, मिलूंगी आपसे अपने रेगुलर जो मेरा daily vlog आता है उसके साथ। मुझे लग ही रहा था कि आपके साथ ये शेयर कर देती हूँ, क्योंकि मतलब एक बोझ सा लग रहा था भाई, क्या देख लिया ये सच में। चलिए मिलूंगी एक और नई वीडियो में। जय siyaram.